तो आज हम सीखेंगे कि कैसे आप फ्री में low competition keywords को आप सर्च कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं और उसका इस्तेमाल करके अपना जो ब्लॉगर है उसकी रैंकिंग को बढ़ा सकते हैं। तो मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिसके लिए आपको कहीं पे भी कोई भी प्रीमियम मेंबरशिप नहीं लेना होगा, ना ही एक रुपया भी आपको कोई पे करना होगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली आपको गूगल क्रोम में आना है, वहाँ पे आपको गूगल एड्स आपको सर्च कर देना है। गूगल एड्स सर्च करने के बाद आपको जो सबसे ऊपर वाला ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के साथ साथ आपके पास ये ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से क्या करना है, यहाँ से आपको साइन इन ऑप्शन में क्लिक करना है और आपको अपना अगर अकाउंट नहीं है गूगल एड्स में तो आपको क्या करना है, आपको एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अगर आपने क्रिएट कर लिया है अकाउंट तो आपको साइन इन पे क्लिक करना है और आपको साइन इन कर लेना है। उसके बाद मैं यहाँ पे आ जाता हूँ जो मेन बात है उस पर कि यहाँ पे आप गूगल एड्स के अंदर आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो टूल्स एंड सेटिंग्स है उस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और वहाँ से आप देख सकते हैं कि इतने सारे ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं। तो आपको जो ये फर्स्ट वाला कॉलम दिख रहा है प्लानिंग में, तो उसमें आपको यहाँ पे दो दो आपका काम का चीज़ मिल जाता है। एक है keyword planner, एक है रीच प्लानर। फिलहाल हम अभी keyword planner के ऊपर ही बात करने वाले हैं, तो इस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। तो आपको यहाँ से दो ऑप्शन दिए जाएंगे कि डिस्कवर न्यू कीवर्ड्स, यानी कि आपको किसी टॉपिक से रिलेटेड नए कीवर्ड्स चाहिए, या फिर क्या बोलते हैं कि जो सेकंड वाला जो ऑप्शन है get search volume and forecast, यानी कि गूगल के पास जो पहले से डाटा है उनसे अगर आपको कुछ डिटेल्स या फिर कीवर्ड्स चाहिए तो आप सेकंड वाले के साथ जा सकते हैं। और अगर आपको नए टॉपिक्स पे ब्लॉग लिखना है तो आप डिस्कवर न्यू कीवर्ड्स वाले ऑप्शन पे जा सकते हैं। तो हमें फ़िलहाल नया कीवर्ड्स कहते हैं जनरेट करना है या फिर हमें जानना है कि नए कीवर्ड्स कौन से टॉपिक के नए नए कीवर्ड्स आए हैं, तो उसके लिए आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन मिल रहा है कीवर्ड्स डालने का। तो आपका जो भी कीवर्ड्स होगा वो आपको यहाँ पे डालना है। अगर आपको किसी साइट के बारे में ही जानना है कि कोई साइट अगर बहुत अच्छे से रैंक कर रहा है, आपका कैटेगरी भी वही है कि आपका जो साइट का कैटेगरी है वो और सिमिलर साइट्स भी जो आपके कैटेगरी से मैच करते हैं वो भी क्या है कि उसी टॉपिक पे बहुत अच्छे से रैंक कर रहे हैं, तो उनका क्या कीवर्ड्स है, वो क्या कीवर्ड्स यूज़ कर रहे हैं, तो वो अगर आपको जानना है तो उसका यूआरएल आपको सिंपली यहाँ पे आप पेस्ट कर देना है और गेट रिजल्ट पे आपको क्लिक कर लेना है। अगर आपको किसी का यूआरएल के थ्रू आपको अगर कीवर्ड्स नहीं जानना है या फिर अपने competitor का कीवर्ड्स आपको नहीं जानना है, आपको खुद का न्यू कीवर्ड्स जानना है, तो आपको क्या करना है, आपका जो टॉपिक होगा जो भी उसको यहाँ पे आपको टाइप करना है, या फिर आपका जो कीवर्ड मेन कीवर्ड है, जैसे कि मान लीजिए मैं अभी मोबाइल से रिलेटेड कोई कीवर्ड जानना चाहता हूँ या फिर मोबाइल से रिलेटेड कोई टॉपिक में मैं कंटेंट लिखना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे मोबाइल सर्च कर देता हूँ।
और मैं इसके बाद यहाँ पे गेट रिजल्ट पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हालांकि कंपटीशन हाई है और यहाँ पे देख सकते हैं कि बीट भी बहुत ज़्यादा है। बीट मीन्स मतलब इस तरह के कंटेंट पे जो एड दिखाना चाहते हैं वो जो है इस इतने रेंज में पैसा खर्च कर सकते हैं। जो मोबाइल मैंने जो अभी कीवर्ड सर्च किया, जो सबसे पहले आपको दिख रहा है ये वाला, इस कीवर्ड के लिए, इस कीवर्ड पे अगर किसी ने कंटेंट लिखा है तो उस कंटेंट में अगर एड किसी को दिखाना है, जो एड पार्टनर्स होंगे वो इस कंटेंट के लिए ऑलमोस्ट एक रुपये से लेके छः रुपये के आसपास तक वो खर्च करने के लिए तैयार है। यानी कि मान लीजिए आपने मोबाइल के ऊपर कोई पोस्ट लिखा है, उसके बीच में कोई मोबाइल का एड्स आना है, आ, कोई पार्टनर है, एड पार्टनर जो मोबाइल का ही एड्स शो करना चाहता है, तो अगर मोबाइल पे ही आपने लिखा है तो उस वो क्या है कि हर एक एड के लिए आपको पाँच से छः, एक से छः रुपये तक मैक्सिमम पे करना चाहता है और कर सकता है मे बी। और यहाँ पे उसी तरह से आप देख सकते हैं बहुत सारे कीवर्ड्स यहाँ पे नीचे शो कर रहा है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस या फिर ऐसे साइट है जहाँ पे क्या होता है कि आप दिखाता है फ्री है, लेकिन जैसे ही आप उसमें क्लिक करते हैं, उसमें जाते हैं तो क्या होता है कुछ कीवर्ड्स दिखाते हैं, बाकी के कीवर्ड्स को ब्लर कर देते हैं और आपको क्या कहा जाता है कि आप वहाँ से प्रीमियम ले लीजिए, तभी बाकी के कीवर्ड्स आपको शो करेंगे। लेकिन ऐसा यहाँ पे कुछ नहीं है, ये एकदम फ्री है। तो आप यहाँ से जितने मन वहाँ इतने सारे कीवर्ड्स यहाँ से ले सकते हैं और यहाँ पे देख भी सकते हैं कि उनका कंपटीशन हाई है, लो है, सर्च वॉल्यूम क्या है। लाइक सर्च वॉल्यूम आप देख सकते हैं कि एवरेज मंथली सर्चेस में जो मोबाइल कीवर्ड है वो ऑलमोस्ट हंड्रेड के से लेके वन मिलियन टाइम्स सर्च किया जाता है। उसी तरह से बहुत सारे कीवर्ड्स यहाँ पे मोबाइल से रिलेटेड दिए हुए हैं। तो अगर आपको जैसे यहाँ पे सब हाई हाई है, यानी कि इनका कंपटीशन बहुत ज़्यादा हाई है। ऑब्वियसली मोबाइल के अभी जो जनरेशन है मोबाइल से रिलेटेड ही बहुत सारे लोग कंटेंट लिखते हैं। तो आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं कि आप देख सकते हैं एयरटेल प्रीपेड कुछ प्लान वगैरह कुछ है, उसका सर्च वॉल्यूम बहुत अच्छा है। और यहाँ पे आप कंपटीशन की बात है तो यहाँ पे एकदम low competition है और आप यहाँ पे देख सकते हैं मिनिमम पेमेंट और मैक्सिमम पेमेंट ये पच्चीस रुपये से लेके वन हंड्रेड थर्टी रुपीज़ तक आपको पे कर सकता है इस तरह के कंटेंट में ऐड दिखाने के लिए। तो ये एक बहुत अच्छा टॉपिक हो सकता है। तो अगर आपको इस तरह के कीवर्ड्स यहाँ पे low competition वाले आपको कीवर्ड्स ढूंढ लेने हैं, सिर्फ low competition ही नहीं देखना है, आपको उसका सर्च वॉल्यूम भी देखना है और उसका जो bid rate है वो भी देखना है, ठीक है ना। तो ही जाके आपका जो कंटेंट है वो रैंक भी करेगा और रैंक करने के साथ साथ आपको अच्छा इनकम और रिवेन्यू भी जनरेट करके देगा, ठीक है। तो अगर आपको ये सारे कीवर्ड्स यहाँ से डाउनलोड करने हैं तो आपको सिंपली इस डाउनलोड बटन पे क्लिक करना है और आपको फॉर्मेट सेलेक्ट करना है, सीएसवी में चाहिए या फिर Google शीट में चाहिए। तो आपको जो भी फॉर्मेट पसंद है उस फॉर्मेट में आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं।